සුරාමේරය මජ්ජපම්මඩත්ථාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි। සුරාමේරය මජ්ජපම්මඩත්ථාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදි।
आज एक तारीख है और एक तारीख और पंद्रह तारीख को dhamma डे होता है। dhamma डे मतलब हमारा प्राचीन पुराना बुद्ध से भी पहले का जो प्राकृतिक नियमों का जो दिन और जो प्राकृतिक नियम हम मानते थे उसको dhamma बोलते थे, धम्म बोलते थे, वही धम्म बुद्ध ने दिया हमको। तो यहाँ चूंकि भारत तो धम्म भूमि है और पूरा महाभारत धम्म भूमि है, कोई व्यक्ति इस बात से इनकार नहीं कर सकता कि महाभारत का बच्चा बच्चा धम्म का बच्चा है और बुद्ध का बच्चा है। इतिहास कहता है इस बात को। हम लोग जिक्र नहीं करते, अगर हम जिक्र करें तो किसी के पास जवाब नहीं है इस बात का। जो अफगानिस्तान में जो बामियान के अंदर जो मूर्तियां मिलती हैं वो बताती हैं कि कितने बड़ी बुद्ध की मूर्ति वहां है। आज वहां दूसरी पद्धति चलती है क्योंकि हमारी पद्धति के बताने वाले, प्रसार करने वाले प्रचारक थोड़े निराश हो गए, उनको मारा गया, काटा गया, भगाया गया। और उधर से यरूशलेम से जो पद्धति आई इस्लाम की, उसमें भी प्यार था, करुणा था, भाईचारा था, वो उन्होंने अडॉप्ट कर ली ये जान के कि ये भी पद्धति ठीक है। मगर इतिहासकार जानते हैं कि अफगानिस्तान या पाकिस्तान, तुर्किस्तान जो ईरान तक है वो उसके ऊपर, और जो ये सारा का सारा बांग्लादेश है या जो नेपाल है या जो भूटान है या जो श्रीलंका है या जो बर्मा है, ये सारा का सारा ही बुद्ध भूमि है, धम्म भूमि, बुद्ध भूमि। हम प्रचार नहीं करते, हम बात नहीं करते, हम किसी से अड़ने भिड़ने के तैयार नहीं रहते, बेकार की बातों में हम अड़ते भिड़ते हैं, मगर अपने इतिहास और अपनी जानकारी के बारे में नहीं भिड़ते। कोई भी व्यक्ति ये नहीं कह सकता कि भारत धम्म भूमि नहीं है। और दुनिया में कभी जाओगे बाहर घूमने और कहोगे कि भारत से आए हैं तो आपको तीन बार झुक के नमस्कार करेगा फोकट में, सिर्फ इसलिए है कि आपके परदादा पूरी दुनिया में नाम कमा के गए हैं और वो पूरी दुनिया के विश्व गुरु हैं, जिनको सिद्धार्थ गौतम, तथागत गौतम, वेदांत गुरु, जिनको धम्मधर, जिनको बुद्ध बोलते हैं। फोकट में मिलेगा फिफ्टी परसेंट सम्मान। वो अलग बात है कि यहां से जो धूर्त लोग जाते हैं उन्होंने उस सम्मान को खोने में पूरा काम किया है और लोग संशय की दृष्टि से देखते हैं।
एक जो किस्सा बड़ा फ़ेमस है, किसका? वैसे तो अंग्रेज़ी में जो किस है, उसको चुम्बन बोलते हैं, मगर पाली के अंदर जो किस है, उस किस का मतलब होता है दुबला पतला। और ये गौतम के खानदान की, गौतम के गोत्र की कोई महिला है जिसको किसा गौतमी बोलते हैं। किस आ गौतमी, किसके आगे, सह के आगे आका डंडा लगा दिया। जैसे विमला, कमला, सरला, महिलाओं में जो आका डंडा लगता है पाली में, वो फेमिनाइन जेंडर हो जाता है, महिला का नाम हो जाता है। इसलिए जो ये बोलते हैं कि किसा यानी दुबली पतली महिला और गौतमी यानी कि गौतम के खानदान की। तो पुराने समय में दुबली पतली महिलाओं की जो मांग थी वो सबसे कम थी, निम्नतर थी। उनसे कोई शादी करने की ज़रूरत महसूस नहीं करता था, क्योंकि काम बहुत था जंगलों में और खेतों में। तो ऐसी महिला ज़्यादा पसंद की जाती थी जो भारी महिला हो, जो ज़्यादा बच्चे पैदा कर सके और खुद भी ज़्यादा काम कर सके। दुबली पतली महिला को ये मानते थे कि इसके शरीर में दम नहीं है, ज़्यादा बच्चे नहीं पैदा कर पाएगी तो खानदान आगे कैसे बढ़ेगा? खानदान आगे बढ़ाना था ताकि कबीला मज़बूत रहे और संघ मज़बूत रहे, जो जो उनके गाँव के संघ या जो शहर के संघ, जो उनके कुनबे के संघ है। तो बड़ी मुश्किल से उसकी शादी हुई। शादी होने के बाद बच्चे नहीं हो पा रहे थे तो बहुत मुश्किल से उसका एक बच्चा पैदा हुआ और वो लड़का हुआ। तो जब वो शादी होके आई तो घर में कुनबे बड़े होते थे तो उसकी जो जेठानी, जो उसकी दौरानी, देवरानी जो उसके घर में और सास थी, वो उसकी कम इज़्ज़त करते थे कि दुबली पतली है, काम की भी नहीं है और बच्चे भी ज़्यादा पैदा नहीं कर सकती। और ऊपर से बच्चा नहीं हुआ तो उसकी इज़्ज़त भी नहीं होती थी। तो बड़ी मायूस और बड़ी परेशान रहती थी अपने दुख से। फिर उसका जो बच्चा पैदा हुआ तो उसकी थोड़ी इज़्ज़त होने लगी। लड़का पैदा हुआ तो और इज़्ज़त हुई तो वो खुश रहने लगी कि उसको माँ बन गई। औरत अगर माँ ना बने तो थोड़ा सा दुख रहता है उसको, क्योंकि उसका प्राइम ऑब्जेक्ट है, नेचर ने उसको प्राइम ऑब्जेक्ट दिया है। तो उसकी इज़्ज़त होने लगी, वो अपने बच्चे में रमने लगी, बच्चे की वजह से इज़्ज़त मिली है, बच्चे को खूब प्यार करती थी। बच्चा थोड़ा सा बड़ा हुआ तो सांप ने डस लिया, बच्चा मर गया। वो सांप ने क्या डसा, उसकी सारी जो ज़िंदगी की पूरी पूरी आगे की ज़िंदगी वो अंधेरे में हो गई। उसे लगने लगा कि अब उसका जीना बेकार है, अब उसे कोई नहीं पूछेगा, क्योंकि एक तो बच्चा बड़ी मुश्किल से हुआ है, ऊपर से मर गया। तो उसे ये बात हजम नहीं हुई कि उसका बच्चा मर गया है।
तो लोगों ने कहा कि तेरा बच्चा मर गया, इसको दफनाना है तो उसने बच्चा छोड़ा नहीं और अपने गले से लगा के रखा और गले से लगा के बच्चे को निकल गई और मरे हुए बच्चे को लेके घूमती रही। हर घर में जाती, हर वैद्य के पास जाती, हर रोगहारी के पास, डॉक्टर के पास जाती, हर किसी बड़े आदमी, छोटे आदमी, राह चलते आदमी, गरीब, फकीर, बच्चे, मेरे बच्चे को ज़िंदा कर दो, मेरे बच्चे को ज़िंदा कर दो, बस। यही उसकी रट थी कि उसका बच्चा ज़िंदा चाहिए। क्योंकि वो गौतम लाइने से थी, गौतम गोद से थी, और जो गौतम बुद्ध थे, वो कहीं आसपास ही थे। किसी ने कहा कि भाई तेरे जो गौतम एज के गौतम हैं, वो वहाँ हैं, बड़े ज्ञानी हैं, दाता हैं, वो ठीक कर देंगे, तू ले जा वहाँ। तो किसा गौतमी दौड़ी दौड़ी वहाँ पहुँची और जाके उसने बुद्ध के सामने बच्चे को लिटा दिया और एक ही रट, आप सब जानते हो, सब ज्ञानी हो, मेरे बच्चे को ज़िंदा कर दो, मैं कुछ नहीं जानती। वो कुछ सुनने को तैयार नहीं। पूरी सभा में सारे भिक्खु बैठे हैं, राजा बैठे हैं, सब लोग बैठे हैं और एक ही रट उसकी, और रो रही है और रट लगा रही है, एक ही रट है, मेरे बच्चे को ज़िंदा कर दो, आप कर सकते हो। सबने कहा है आप कर सकते हो। सुनने को तैयार नहीं। तो ऐसी स्थिति आ जाती है कभी कभी कि आदमी क्या कहे, क्या ना कहे, साधारण आदमी की तो बुद्धि वैसे ही बंद हो जाती है, क्या सवाल का जवाब दे। बड़ा इमोशनल सील है, महिला को जरा सा कुछ कहे तो महिला बिखर जाएगी, कुछ कैड़ा बोल दे तो सभा बिखर जाएगी। इमोशनल हो गया, इमोशनल हो गया क्योंकि अब इसमें कोई भी डिसीज़न लेना एक तरह से आप ये समझो कि रस्सी पर चल रहे हैं और एक तरफ़ खाई और एक तरफ़ कुआ है। डिसीज़न अगर ये कहें कि बच्चा तेरा ज़िंदा नहीं हो सकता है तो वो बिखर जाएगी, और बच्चा ज़िंदा हो नहीं सकता, झूठा आश्वासन दे नहीं सकते क्योंकि बुद्ध है और कोई कर्मकांड झूठा कर नहीं सकते। मगर बुद्ध तो बुद्ध ठहरे, दुनिया का ऐसा कोई सवाल नहीं जो बुद्ध ने हल ना किया हो, कोई सवाल ऐसा नहीं। और जो सवाल हल नहीं हो सकते उनको साफ़ कह दिया कि इनके आंसर नहीं है, उस पर वो मौन रहते थे, चुप रहते थे। तो उन्होंने कहा अच्छा ठीक है बेटी, मैं इसे ज़िंदा कर दूँगा, तू एक काम कर, कुछ ये दाने गेहूँ के या चने के कहीं से ले आ, मुट्ठी भर। दौड़ी भागी कर थोड़ा रुक, दाने उस घर से लेके आना जहाँ कोई मरा ना हो। बेटे के मुँह में अंधी थी, पागल थी, इतना तो सुन लिया कि दाने उस घर से लेके आने हैं जहाँ कोई मरा ना हो, मगर समझ नहीं पाई कि क्या कह गए बुद्ध। दौड़ी, मेरा बच्चा मर गया है, थोड़े से मुझे दाने दे दो, चावल के दे दो, गेहूँ के दे दो, मेरा बच्चा ज़िंदा हो जाएगा, बुद्ध ने कहा है। लोगों ने कहा तू दो मुट्ठी ले जा, कोठरी भर के ले जा, ये ये पड़े दाने ले जा, तेरा बच्चा ज़िंदा हो, इससे अच्छी क्या बात है। भरने लगी कौली, कपड़े में भरने लगी, फिर होश आया कि पूछूँ कि कोई मरा तो नहीं है, तो पूछा कि कोई घर में मरा तो नहीं है, तो क्या हमारे तो अभी छह महीने पहले ही मरे हैं बड़े बूढ़े। तो वहीं दाने सारे छोड़ दिए, अगले घर में चली गई, अगले घर में वही किस्सा, फिर अगले में गई, अगले में, घर पे आगे बढ़ती रही और होश वापस आता रहा।
और होश वापस आते आते जब पूरा होश आ गया तो फिर घर से दाने मांगने बंद कर दिए और खाली हाथ पैर लेते हुए लटकाती हुई चली आई और आके बुद्ध के सामने वंदना की, नमन किया, आप मेरे को दिखा दो। दिखा तो उसने देख लिया, देखना तो उसने सीख लिया। उसको कहा, आ बेटी आ बेटी बोला करते थे, उसको दिखा दिलाई और उसको भिक्खुनी बना दिया, उसके दुख दूर हो गए। ये कहानी मैं एक मीटिंग में सुना रहा था बुद्ध की मैं, तो वहाँ कुछ लड़कों को ये कहानी चुभ गई। चुभ इसलिए गई कि वो लड़के बड़े धरने प्रदर्शन करते थे, मौत पर जाकर, किसी की हत्या पे जाके, किसी बलात्कार पर जाके, बड़े बैनर लगा के, बड़े फ़ोटो खिंचवाते थे, बड़े फेसबुक पर डालते थे। उनका काम था कि जहाँ भी कहीं कोई हत्या हुई है, कोई एट्रोसिटीज हुई है, वहाँ जाना और वहाँ जाके वहाँ सहानुभूति करना, वहाँ जाके अपना फ़ोटो डालना, वीडियो डालना, मीडिया को अपनी बाइट देना, वो इसको बहुत बड़ा काम मानते हैं। वहाँ चूँकि सभा में ये मैंने बात बताई तो सभा में थोड़ा सा लगा कि भाई इस आदमी का तो सभा ने ध्यान से सुना है, पिन ड्रॉप साइलेंट के साथ सुना है, हम तो कहीं के नहीं रहे, ये तो आदमी सभा को लूट के ले गया, तो इसका खलल करो। तो उसने कहा ये कहानियाँ ही सुनाते रहोगे, ये जो इतनी सारे लोग मर जाते हैं, एट्रोसिटीज होती है, ये जो बलात्कार होते हैं, ये जो जला देते हैं, इस पर तो हमने कभी आपको देखा नहीं, ना तख्ता लेके, ना बैनर लेके, ना बिल्ला लेके, कभी आपकी कोई बाइट नहीं, कभी कुछ नहीं, ये सब ये सभी आपका वीडियो चलता रहता है, इससे नहीं चलती दुनिया। बड़े बेकार से शब्दों में उन्होंने इंसल्ट के रूप में जैसे अपमान करते हैं वैसे उसने कहा। मैं शांत रहा। तो किसी ने कहा कि भाई ऐसा क्यों बोल रहे हो, इनका जो काम है अलग तरह का है, आप जो कर रहे हो ठीक है। तो कहना जी इसके बारे में बताओ कि आप जाते क्यों नहीं हो, मतलब वो एक तरह से सीधे सीधे हमला करने वाली बात थी। तो सभा का मैंने देखा मूड के सभा भी सुनना चाहती है क्या है, तो मैंने कहा ठीक है बताता हूँ, सब्र के साथ सुनो कि हम क्यों नहीं जाते हो या मैं क्यों नहीं जाता। तो मैंने उनसे कहा कि आप जब जाते हो कहीं पे, सभा में जाते हो, जब मरने के बाद जाते हो, हत्या पे जाते हो, बलात्कार पे जाते हो, फ़ोटो खिंचवाते हो, बैनर खिंचवाते हो, तो मुझे एक बात बताओ कि उसको मारा किसने है, उसकी हत्या किसने की है, उसका बलात्कार किसने किया है? तो कहता जी बलात्कार करने वाला मनुवादी है, ब्राह्मण है, क्षत्रिय है, ठाकुर है, ये लोग करते हैं, आपको इतना नहीं पता, ये लोग हैं जो हमारी बहनों के साथ ये करते हैं, हमारे भाइयों के साथ ये करते हैं, और ये जगह जगह हो रहा है, लाखों जगह हो रहा है।
तो मैंने उनसे ये कहा कि आपका ये जानकारी गलत है कि वो लोग हत्या बलात्कार करते हैं। दरअसल आप लोग हत्या और बलात्कार कर रहे हैं उनकी, और आप लोग हत्या और बलात्कार करने के बाद में जब वहाँ प्रदर्शन करते हैं और जब वहाँ तख्ती लेके जाते हैं तो इसलिए जाते हैं क्योंकि आपको पता है कि आपने पाप किया है और आप अपने पाप को कम करने के लिए वहाँ पर आक्रोश प्रकट करने जाते हैं। गहरी बात है, लड़कों के समझ में नहीं आई, मगर जो मंच पे बैठे थे उन्होंने कहा कि समझाइए इसको कि आपने ये बात कैसे कही। तो मैंने उनको ये बताया कि जो समाज बिखरा हुआ होता है, जो समाज का संग नहीं होता, जो समाज टूटा हुआ होता है, जो समाज टुकड़ों टुकड़ों में होता है, क्योंकि समाज संग में नहीं है, इकट्ठा नहीं है, इसलिए बलात्कार होते हैं, इसलिए हत्याएँ होती हैं। तो तुम सारे के सारे जितने भी लोग हो अलग-अलग हो, और अलग-अलग होने की वजह से ज़िम्मेदारी किसकी है अलग होने की? ये जो तुम टुकड़ों में हो, जो 6743 जातियों में हो, ये जो 29 लाख संगठनों में हो, जो 4 लाख एक्टिव संगठन हैं, क्या तुमको इसका ज्ञान नहीं है कि तुम्हारे अलग होने से बलात्कार होता है? क्या तुमको इस बात का ज्ञान नहीं है कि तुम अलग-अलग हो सारे के सारे, इसलिए हत्याएँ हो रही हैं? क्या तुमको ये ज्ञान नहीं है कि तुम अलग-अलग हो तो उनको ये पता है कि जब ये आते हैं तो अलग-अलग आते हैं? अरे तुम तो हत्या के भी कारण हो, पाप का भी कारण हो, बलात्कार का भी कारण हो, और उसके बाद का भी कारण है। उसके बाद तुम सर्टिफिकेट दे के आते हो कि तुम और हत्याएँ करना और बलात्कार करना, हम जब भी आएँगे प्रदर्शन करने तब भी अलग-अलग आएँगे और फोटो खिंचवाएँगे, चले जाएँगे। ये जो हत्याएँ हैं, जो बलात्कार हैं, ये तुम्हारी नेतागिरी का कच्चा सामान है, ये तुम्हारी दुकान है। अगर ये हत्याएँ बलात्कार होनी बंद हो जाएँगी तो तुम प्रदर्शन कहाँ करोगे? और तुम प्रदर्शन कर, नहीं करोगे तो तुम्हारे फोटो कैसे खींचेंगे? तो मीडिया कैसे तुम्हारा नाम दे के आएगा? तो कैसे मीडिया में तुम नाम कमाओगे? तो तुम कैसे नेता बनोगे? तुमको नेता बनना है, तुमको समाज सेवा नहीं करनी है, तुमको समाज से कोई सरोकार नहीं है। अगर तुमको समाज से सरोकार होता तो ये तख्ती, बैनर, बिल्ले ये छोड़कर तुम एक आवाज लगाते कि इकट्ठे हो जाओ, हम मारे जा रहे हैं। और इस बात को दुनिया का कोई भी आदमी अगर ये कह दे कि जो मैंने कहा ये गलत है, तो मैं ये कहना छोड़ दूँगा, आज से जो मैं करता हूँ ये काम करना छोड़ दूँगा। तो पाप का कारण तुम हो और तुम ही तख्ती लेके जाते हो, तुम ही उसका मौत का कारण हो, तुम ही तख्ती लेके जाते हो, तुम मरने के बाद इकट्ठे होके जाते हो। कुछ लोग अगर तुम पहले इकट्ठे होके चले जाते, अगर तुम सारे इकट्ठे हो तो वो मरता ही नहीं, वो बलात्कार ही नहीं होता, किसी की हिम्मत ही नहीं होती। इसलिए मैं पाप में भागीदार नहीं बनता, क्योंकि मैं धम्म को जानता हूँ और मैं जानता हूँ कि धम्म क्या कहता है।
बुद्ध ने कभी भी किसी भी हालत में अपनी विचारधारा को मिक्स नहीं होने दिया। वो कभी भी ऐसी जगह नहीं गए जहाँ हम हारा हुआ युद्ध लड़ते हैं। ये बुद्ध के सिद्धांत बता रहा हूँ आपको खासियत। बुद्ध कभी किसी वाद विवाद में कभी नहीं गए, विरोधियों के यहाँ कभी नहीं गए। उनको पता था कि विरोधी सिर्फ़ अपमान करने के लिए और हराने के लिए और दुनिया में मेरे को गवाह बनाने के लिए कि वहाँ बुद्ध आए और बुद्ध ने तर्कशास्त्र किया, तर्क वितर्क किया और बुद्ध हार के चले गए, क्योंकि सारी सभा जब विरोधी की हो तो नहीं जाना चाहिए। तो बुद्ध ने अपने विचारधारा को कभी मिक्स नहीं होने दिया उनकी विचारधारा में। तो बुद्ध ने कभी अपने विचार और आइडिया को बेचा भी नहीं, कभी गिर भी नहीं रखा और बुद्ध ने कभी किसी की गलत बात मानी भी नहीं, चाहे कितने ही कष्ट हों। और बुद्ध ने कभी किसी की गलत बात को इसलिए यश नहीं किया, हाँ नहीं किया कि लोग उनकी विचारधारा को मान लें। और बुद्ध को अपनी विचारधारा पर पूरा विश्वास था, इसलिए उन्होंने अपने भिक्षुओं को, टीचर को पहले विश्वास करने के लिए कहा। और बुद्ध जैसे लोग भूखे भी रहे। और बुद्ध जैसे लोगों ने अपना सब कुछ छोड़ने के बाद में इस आइडियोलॉजी को, इस विचार को, इस संघ को, इस समण संघ को स्थापित किया। इतना महान समण संघ है जिसमें सारे प्रश्नों के जवाब हैं। और इस समण संघ की गहराई इतनी है कि उथले लोग इसको समझ नहीं पाते। इसके आसपास में वो इसको संगठन ही समझते हैं। वो समझते हैं कि ये संगठन जैसा ही कुछ है। संगठन इसके पैर का नखून भी नहीं है, कटा हुआ, एक बाल भी नहीं है शरीर का। संगठन इसके सामने कुछ नहीं होता। ये समण संघ है। अगर इसमें आप गिर गए तो अमृत मिलेगा, अमृत। और इससे आप निकल गए तो जहर आपके लिए हर जगह तैयार है। पहले भी इसी ने अमृत पान करा के लोगों को बचाया है और अभी भी यही बचाएगा। इसलिए अगर विश्वास ना हो तो पहले इस पर विश्वास करो और इसके विचार को समझो। ये वो शुद्ध विचार है जो बुद्ध ने स्थापित किया है और जो हमारे पूर्वजों ने इसको बुद्ध को दिया है। बुद्ध ने इसके नियम बनाए हैं। बहुत मज़बूत चीज़ है जो हमारे पास है। अगर इसकी इज़्ज़त करना नहीं सीख पाए हो अभी तक तो इसकी बेइज्जती मत करना। इसकी गंभीरता को समझना ये बहुत गहरा है और समझ में ना आए तो पूछा करो। इसमें कोई बेइज्जती नहीं है कि हमको समझ में नहीं आया है। विद्वता दिखाने के लिए समण संघ में कुछ नहीं है। हाँ, काम दिखाने के लिए सब कुछ है, क्योंकि समण संघ काम माँगता है। विद्वता इसलिए नहीं दिखानी है क्योंकि विचार पहले से ही आ चुका है। विचार उन्हीं का है जो सफल विचार है और जिनका हम नाम ले लेते हैं। हम उनका नाम भी लेते हैं, उनका विचार भी लेते हैं और उस विचार पर काम करने का <clears throat> समय भी है, क्योंकि धम्मा डे है और समण संघ की तो सारे की सारी चीज़ें धम्म पर ही आधारित हैं, प्रकृति पर ही आधारित हैं। इसलिए जो समण संघी है वो धम्म संघी भी है और जो धम्म संघी है वो हमेशा सुखी रहेगा, ऐसा पहले तय हो चुका है।
तो इसको मिक्स करने के लिए, इसको कंफ्यूज करने के लिए, इसको करप्ट करने के लिए और इसको कन्विंस करने के लिए बहुत लोग आएँगे। बहुत लोग आएँगे जो इसको कंफ्यूज करेंगे, अरे कैसा समण संघ है, काय का समण संघ है, फलाना है, ढलाना है, बड़ी सारी बातें करेंगे। उनकी बातें सुनना और यहाँ आके सवाल जवाब करके उसको पूछना। कुछ लोग इसमें मिक्स करेंगे, अरे इसमें तो ऐसा होता था, बुद्ध ने ऐसा किया, ये भी कुछ ऐसा ही है, ये भी कुछ वैसा ही है। ऐसा वैसा कुछ नहीं है, जो मिक्स हुआ है वो पहले हुआ है, अभी इसमें मिक्सिंग कुछ नहीं है, बाबा साहब ने इसको फिल्टर करके पकड़ा दिया है, दे दिया है इसको, तो कोई डरने की बात नहीं है। तो बहुत सारे जो लोग आएँगे वो करप्ट करेंगे। करप्ट का मतलब है कि यहाँ के जो साथी हैं उनको सपने दिखाएँगे, उनको तोड़ने की कोशिश करेंगे, उनको ऐसा कहेंगे, उनको वैसा कहेंगे। तो कोई करप्ट करने आए तो सोचना कि करप्ट क्यों कर रहा है, और एक बार पूछ लेना आगे कि ये बात कैसे हुई, कैसे नहीं हुई। बहुत सारे लोगों को समण संघ तुरंत समझ में आ जाता है क्योंकि उनके खून में और जीन में है। बहुत सारे लोगों को देर में समझ में आएगा, मगर देर सवेर समझ में सबको आएगा क्योंकि समण संघ उनका पुराना घर है। और इस घर के अंदर किसी भी हालत में छोटे मोटे जो काम हैं उनमें नहीं अटका जाता। ये छोटे मोटे काम कौन से हैं? छोटे मोटे काम ऐसे हैं कि कोई समण संघ को करप्ट करने के लिए, इसको खत्म करने के लिए आपको नूरा कुश्ती में डालेगा। नूरा कुश्ती क्या होती है? नूरा कुश्ती होती है जिसका परिणाम पहले से फिक्स है, जिसमें जो रिजल्ट आना है वो पहले से फिक्स है। जैसे मेरी कुश्ती होनी है यहाँ, जैसे आर के बौद्ध उनके साथ में, तो कुश्ती कराने वालों ने पहले ये तय कर लिया कि भाई इस कुश्ती में आर के बौद्ध जीतेंगे क्योंकि आर के बौद्ध शरीर में कमजोर हैं और Sudhir Raj Singh शरीर में तगड़े हैं। तो जो पब्लिक पैसा लगाएगी वो लगाएगी Sudhir Raj Singh के जीतने पे, और जो आयोजक है उनको जिताना है आर के बौद्ध को, क्योंकि पैसा तभी मिलेगा जब आर के बौद्ध जीतेंगे। तो आर के बौद्ध से यह कहा जाएगा कि तुम ऐसी पटकी लगाना, और Sudhir Raj Singh को यह कहा जाएगा कि तुम पटकी खा लेना, और जैसे ही पटकी खाओगे वैसे जीत जाओगे और पैसा पब्लिक का सारा पैसा आयोजक का हो जाएगा। इसको बोलते हैं पहले से ही तय नूरा कुश्ती। तो नूरा कुश्ती में नहीं जाना चाहिए हमें, जिन कुश्तियों के परिणाम पहले ही हैं वह नहीं जाना चाहिए। जैसे कल यहाँ चर्चा हो रही थी, चर्चा ये हो रही थी कि कोर्ट में जो हमारे लोग जाते हैं, जब वहां हार पहले से तय है, जब वहां जस्टिस मिल नहीं रहा है सत्तर साल से, साठ साल से, जब हम केस पे केस हारे जा रहे हैं, तो हम उस नूरा कुश्ती में जा क्यों रहे हैं जिसका परिणाम पहले से तय है? हम क्यों पैसा बर्बाद कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं? मान लीजिए कि अगर बाबा साहब पूना पैक्ट में नहीं जाते तो क्या होता? पूना पैक्ट में वो जाते नहीं गांधी के पास, तो पूना पैक्ट होता ही नहीं। तो पूना पैक्ट नहीं होता तो पहला वाला जो सेपरेट इलेक्टोरल है वही तो मान्य होता, क्योंकि मोहर नहीं मिली ना, मान्यता नहीं मिली, बाबा साहब की मान्यता नहीं मिली।
तो बाबा साहब को खींच के और खदेड़ के लाया गया, उनको मजबूर किया गया, उनको ब्लैकमेल किया, घुटनों पर घसीट के लाया गया उनको। बाबा साहब कोई आपको सोच रहे हो कि वो खुशी से आए होंगे, वो लपट के आए होंगे कि वहाँ साइन करना है, ये बुला रहा है, चलो वहाँ ऐसा हो रहा है। कितने सारे आंदोलन हुए, वो भूखा बैठ गया, मरने को तैयार, धमकी आने लगी, मार देंगे Ambedkar को, मार देंगे। अच्छा, Ambedkar मरने को तैयार बैठे हैं बाबा साहब, फिर कहते हैं Ambedkar के लोगों को मार देंगे, दंगे कराएँगे Ambedkar के लोग। यहाँ बाबा साहब फंस गए, मैं जिनके लिए सब कुछ कर रहा हूं अगर वही मर जाएंगे, उनको ही मार देंगे, तो फिर तो ये समझदारी नहीं हुई ना। यहाँ बाबा साहब झुके, यहाँ घुटनों पे आए हैं। अगर बाबा साहब के घुटनों में दोबारा से दम डालना है और उनको खड़ा करना है तो संघ नहीं था उस समय। अगर संघ पीछे खड़ा हुआ होता, बाबा साहब आते क्या, मान्यता देते क्या, वहां साइन करते क्या? क्या हम इस बात को कभी कहते कि बाबा साहब ने वहां साइन किया है? क्योंकि उनको मान्यता चाहिए थी। अगर बाबा साहब का सिग्नेचर नहीं होगा तो हम नहीं मानेंगे उस बात को। मगर हमें अभी भी उस बात को नहीं मानना चाहिए, क्योंकि वो मजबूरी का, और दूसरा इलीगल हुआ है क्योंकि वहां पर अंग्रेज नहीं थे जिनके साथ हुआ। इसलिए संघ जरूरी है। इसलिए आज dhamma डे है, तो dhamma जब आप कहते हो कि धम्मं शरणं गच्छामि, इससे काम नहीं बनने वाला। आप कहते हो बुद्धं शरणं गच्छामि, इससे काम नहीं बनने वाला। अगर धम्म जिंदा करना है और संघ जिंदा, वो बुद्ध जिंदा करना है और बाबा साहब को दोबारा से खड़ा करना है अपने घुटनों पे, बाबा साहब अभी भी बैठे हुए घुटनों पे, तो संघं शरणं गच्छामि करना पड़ेगा। आप संघ बना लो, जैसे ही आप संघ बनोगे आपका सेपरेट इलेक्टोरल आपके घर आ जाएगा। किसी कोर्ट में मत जाना, मैं गारंटेड बोल रहा हूं इस बात को, गारंटेड, गारंटेड। आपका जो सबसे निकम्मा बच्चा है पांच साल का, वो एक पर्ची पे लिखेगा कि हमको फलानी डेट तक ये सेपरेट इलेक्टोरल चाहिए और ऑटोमेटिक पास होके आ जाएगा। इतनी बड़ी ताकत संघ में होती है। और आप भागते रहो कोर्टों में, आप भागते रहो जजों के पास में, जिसका पीछे संघ नहीं है उसका कोई नहीं सुनता भाई, कोई नहीं सुनता। दो अप्रैल को क्या सोचते हो कि आप कोई प्रसन्न होके आपको आपका S C S T act दे दिया था किसी ने? ना तो आप कोर्ट में गए, ना आप किसी जज के सामने गए, ना आपने अर्जी लगाई, ना आपने पर्ची लगाई, ना आपका वकील खड़ा हुआ, ना आपने पेशी के पंद्रह लाख दिए, ना आपने किसी एसडीएम के आगे हाथ जोड़े, ना पैर जोड़े। क्या किया आपने? आप सिर्फ खड़े हो गए सड़क पे। पता चल गया कि संघ में लोग आ गए हैं, संघ में आ गए हैं, अधिकार मिल गया। लोग कुछ भी कहते रहो, मगर सब सड़क पे आए तभी मिला, संघ था। तो इकट्ठे हो जाओगे तो रोज रोज सड़क पे आने की जरूरत नहीं है। कौन सड़क पे आता है? कभी सरदारों को सड़क पे आते हुए देखा है? इकट्ठे हैं वो, वहीं से काम हो जाता है उनका। कभी आपने देखा जो संघ में लोग हैं वो कहीं प्रदर्शन करते हो? हम ही हैं जो बेवकूफ प्रदर्शन करते हैं, क्योंकि प्रदर्शन और धरने प्रदर्शन वही करता है जिनमें अकल ना हो और जो टूटे हुए हो। हमारे पास दोनों चीज गायब है, हम टूटे हुए भी हैं और हमारे पास अकल भी नहीं है। हमारे जो बुद्धिजीवी हैं उनको सबसे, उनको सारे बुद्धिजीवियों को ना रस्से से बांध के और गधे से घसीटना चाहिए काले मुंह करके। अबे काय के बुद्धिजीवी हो तुम, जब तुम खुद ही टुकड़ों में टूटे हुए हो। कोई सा बुद्धिजीवी उठा लो जो अपने आप को डॉक्टरेट और पीएचडी बोलते हैं, उनमें सबसे ज्यादा ईगो रहम है।
2006 में हमने एक कार्यक्रम किया, उसमें बड़े बड़े अफसर थे। मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि वो सब अलग अलग हो गए। अरे भाई क्यों अलग अलग हो गए तुम लोग? कैसे अलग अलग हो गए भाई? कोई तो कारण रहा होगा, पर सारे अलग अलग हो गए। जितने भी लोग हैं सब अलग अलग काम कर रहे हैं, उनतीस लाख सेंटर में काम कर रहे हैं। तो काहे के बुद्धिजीवी हो, पर कैसे अकलबंद लोग हो? तुमसे ज्यादा अकलबंद तो वो हैं जो गांव में थोड़े जितने पंचायत करते हैं, कम से कम जो अनपढ़ हैं बेचारे वो हैं। इसलिए भाई अपनी अकल को जगाओ, अपने धम्म को जगाओ, अपने बुद्ध को जगाओ और संघ बनाओ। आज dhamma डे है, dhamma डे तभी ठीक हो सकता है जब संघं शरणं गच्छामि हो। धन्यवाद। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammam saranam gacchami.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saranam gacchami.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi Sanghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sadhu, sadhu.